नमस्कार, स्वागत आपका K Haryana पे। loksabha चुनाव जो है वो सर पे है। loksabha चुनाव की कभी भी घोषणा जो है वो हो सकती है और अनुमान लगाया जा रहा है कि loksabha चुनाव जो है वो अ, अप्रैल महीने के मिड तक जो है वो होने की संभावना है। तो ऐसे में अ, लगातार जो है वो चुनावी प्रत्याशियों को चिन्हित करने में पार्टियां जो है वो लगातार लगी हुई हैं। अब ऐसे में अगर भारतीय जनता पार्टी की अगर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी की ओर से पाँच और छः उम्मीदवार जो है वो आ, इस श्रेणी में आते हैं, जिनमें से एक को जो है वो आ, चुनावी प्रत्याशी जो है वो भाजपा का sirsa से बनाया जा सकता है। इसमें अगर बात करें तो सबसे पहले और हिट लिस्ट में अगर नाम की बात करें तो अभी हाल ही में आ, जो है वो आम आदमी पार्टी छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन करने वाले नेता डॉक्टर अशोक तंवर का नाम जो है वो सबसे ऊपरी श्रेणी में जो है वो चलता हुआ दिखाई दे रहा है। उम्मीद ये जताई जा रही है कि डॉक्टर अशोक तंवर को जो है वो इन loksabha चुनाव में जो है वो प्रत्याशी अ, बनाया जा सकता है। उसके बाद दूसरे नंबर की अगर बात करें तो दूसरे नंबर स- पे जो है वो अ, रविंद्र बलियाला का नाम जो है वो चलता हुआ दिखाई दे रहा है कि दूसरे नंबर पे प्रत्याशी जो है वो रविंद्र बलियाला, क्योंकि लगातार जो है वो अगर बात करें तो जो टीमें अ, गठित की गई है उन टीमों की ओर से और जो सर्वे किए गए हैं उनमें जो है वो रविंद्र बलियाला का नाम दूसरे नंबर पे चलता हुआ दिखाई दे रहा है। और इसके अलावा अगर बात करें तीसरे नंबर की अगर बात करें तो तीसरे नंबर पे अ, चूंकि अ, महिला चेहरा भी जो है वो अ, भारतीय जनता पार्टी ने इसमें रखा है, तो आशा खेदड़ अ, जो कि अ, भारतीय जनता पार्टी के महिला उम्मीदवार अ, के तौर पे जो है वो sirsa loksabha से जो है वो चुनाव लड़ने की अ, चर्चाएं जो है वो लगातार तीसरे नंबर पे चल रही हैं। चौथे नंबर की अगर बात करें तो चौथे नंबर पे जो है वो वर्तमान में सांसद sirsa से सुनीता दुग्गल का नाम जो है वो चौथे नंबर पे चलता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि कुछ समय तक सुनीता दुग्गल अ, का नाम जो है वो चर्चाओं में रहा था, सुर्खियों में रहा था, पहले नंबर की अ, लिस्ट में जो है वो आता था, लेकिन उसके बाद जैसे ही सर्वे करवाया तो गांव-गांव के अंदर जो है वो लोगों अ, की कुछ नाराजगी होने के चलते जो है वो सुनीता दुग्गल का नाम अ, फिसल करके जो है वो चौथे पायदान पे आकर के खड़ा हो चुका है। उसके बाद पांचवें नंबर की अगर बात करें तो पांचवें नंबर पे जो है वो भारतीय जनता पार्टी की श्रेणी में अ, अगर बात करें तो वी कामराजा जो कि पूर्व आईपीएस अधिकारी हैं, उनका नाम जो है वो पांचवें नंबर पे चलता हुआ दिखाई दे रहा है। और छठे नंबर की अगर बात करें तो sirsa जिला के उम्मीदवार हैं बलकौर सिंह, सरदार बलकौर सिंह, उनका नाम जो है वो छठे नंबर पे जो है वो इस सूची में जो है वो चलता हुआ दिखाई दे रहा है। अब ऐसे में अगर बात करें तो टिकट किसको मिलेगी? टिकट एक को मिलनी है, लेकिन छह अ, कार्यकर्ताओं के, छह नेताओं के नाम जो है वो पार्टी की ओर से और जो टीमें हैं उनकी ओर से जो है वो निर्धारित किए गए हैं और इन छह में से एक को टिकट मिलनी है। तो ज़्यादा उम्मीद जो है वो यही लगाई जा रही है कि अशोक तंवर या रविंद्र बलियाला में से शायद किसी एक को जो है वो आ, पार्टी की ओर से टिकट दे करके प्रत्याशी जो है वो बनाया जा सकता है। इसके अलावा पार्टी का क्या कुछ निर्णय होता है, क्या फिर से सुनीता दुग्गल को चुनावी मैदान में जो है वो उतारते हैं या फिर बलकौर सिंह को जो है वो चुनावी मैदान में उतारते हैं, वो तो आने वाला वक्त बताएगा, या फिर वी कामराज को उतारते हैं या आशा खेदड़ को उतारते हैं। लेकिन पूरे पूरी उम्मीद यही है कि इन छह लोगों में से, इन छह नेताओं में से ही किसी एक को जो है वो चुनावी प्रत्याशी इन loksabha चुनाव में बनाया जा सकता है। खैर, आने वाले समय में पता चल पाएगा कि आखिर किस उम्मीदवार पे पार्टी जो है वो भरोसा जताती है। लेकिन अगर आपको बताना चाहूँ तो अगर सिख चेहरे की बात करें तो उसमें जो है वो पगड़ी धारी की अगर बात करें तो रविंद्र बलियाला का नाम जो है वो सबसे ऊपरी श्रेणी में है और बिना पगड़ी मोने की अगर बात करें तो डॉक्टर अशोक तंवर का नाम जो है वो शीर्ष श्रेणी में जो है वो आता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे में क्योंकि अशोक तंवर जो है वो पहले भी सिरसा से एमपी रह चुके हैं तो उनको जो है वो आ, कुछ उनका भी पर्सनल जो है वोट बैंक अपने साथ लिए हुए हैं, तो शायद इसी उम्मीद को लेकर के जो है वो भारतीय जनता पार्टी उन पे जो है वो भरोसा जता सकती है। और रविंद्र बलियाला की अगर बात करें तो उन्होंने भी जो है वो भारतीय जनता पार्टी में काफ़ी अच्छी मेहनत की और उनका भी खुद खुद का पर्सनल वोट बैंक जो है वो माना जा रहा है। तो हो सकता है कि इन दोनों में से किसी एक को जो है वो चुनावी प्रत्याशी बनाया जा सकता है। आपकी क्या कुछ राय, इन छह में से किसको प्रत्याशी बनाया जाना चाहिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।